इस video me mai apko Apple app store और iTunes के पासवर्ड की सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा, तो वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए।
देखिए, ऐप स्टोर की पासवर्ड की सेटिंग्स करने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग्स में चले जाना है अपने फ़ोन की, और उसके बाद यहाँ पर आपको आपकी एप्पल आईडी पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख पाएंगे मीडिया एंड परचेजेस, ठीक है। तो इस पे आपको क्लिक करना है। आपका यहाँ पर आपको नज़र आएगा पासवर्ड सेटिंग्स, सिंपली इस पे क्लिक कर लें। और अब देखिए होता क्या है कि जब भी आप कोई चीज़ डाउनलोड करते हैं तो बार-बार पासवर्ड मांगता है। अगर ये इनेबल होगा, आप कुछ भी डाउनलोड करते हैं प्ले स्टोर से तो बार-बार पासवर्ड मांगता है। तो यहाँ से आप यहाँ से इसे डिसेबल कर दें तो आप कुछ ऐप डाउनलोड करेंगे तो आपसे पासवर्ड नहीं मांगेगा। और उसी तरीके से आप जब कोई प्ले स्टोर से, iTunes से कोई चीज़ ख़रीदते हैं तो हर पंद्रह मिनट के बाद आपसे पासवर्ड पूछता है, तो आप वो डिसेबल कर दीजिए। आप जब भी लॉगिन करें, ऐप स्टोर परचेस करें, कुछ भी आपसे पासवर्ड मांगे तो आप यहाँ से ये सेटिंग्स कर सकते हैं, या अगर आपको जिस तरीके से चाहिए उस तरीके से यहाँ पर आप सेटिंग्स को रख सकते हैं। तो कुछ पूछना है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।